सभी को नमस्कार। आइए आज हम एक नए अध्याय के बारे में पढ़ते हैं। अध्याय का नाम है मेरे बचपन के दिन, जिसकी लेखिका हैं महादेवी वर्मा। अध्याय को पढ़ने से पहले आइए हम लेखिका के जीवन से परिचित हो जाएं। महादेवी वर्मा का जन्म सन 1907 फर्रुखाबाद, उत्तर प्रदेश में हुआ था। इनकी शिक्षा दीक्षा प्रयाग में ही हुई और प्रयाग महिला विद्यापीठ में प्राचार्य पद पर लंबे समय तक कार्य करते हुए लड़कियों की शिक्षा के लिए इन्होंने काफ़ी प्रयत्न किया। इनकी मृत्यु सन उन्नीस सौ सतासी में हुई। इनकी रचनाओं से भी हम परिचित हो जाएं। इनकी रचनाएं हैं जिसमें काव्य संग्रह में हैं निहार, रश्मि, नीरजा, यामा, दीपशिखा और गद्य रचनाओं के अंतर्गत हैं अतीत के चलचित्र, स्मृति की रेखाएं, पथ के साथी, श्रृंखला की कड़ियाँ। इन्होंने संस्मरण एवं रेखाचित्र को बुलंदियों तक पहुंचाने का श्रेय इनको जाता है। इन्होंने जो संस्मरण मतलब याद करके किसी भी घटना या किसी भी व्यक्ति के बारे में अच्छे से लिखना, उसे संस्मरण विधा कहते हैं। और रेखा चित्र का मतलब होता है शब्दों के माध्यम से किसी का इस प्रकार से वर्णन करना कि उसका चित्र उत्पन्न हो जाए, उसे रेखा चित्र कहते हैं। तो ये दोनों गद्य विधाओं को इन्होंने बुलंदियों तक पहुंचाया। मेरे बचपन के दिन में लेखिका ने बताया है कि उनके बचपन के दिनों को उन्होंने याद करके लिखा है कि जब वे विद्यालय में पढ़ रही थीं और इस अंश में लड़कियों के प्रति जो सामाजिक रवैया था, विद्यालय की जो सहपाठिनें थीं और छात्रावास के जीवन और स्वतंत्रता आंदोलन के प्रसंगों का इसमें बहुत ही सजीव वर्णन हुआ है। आइए इन्हीं सब चीज़ों के बारे में हम इसमें जानते हैं। लेखिका ने इन पंक्तियों से इस अध्याय का प्रारंभ किया है कि बचपन की स्मृतियों में एक विचित्र सा आकर्षण होता है। कभी-कभी लगता है जैसे सपने में सब देखा होगा। परिस्थितियां बहुत बदल जाती हैं। इसके माध्यम से लेखिका ये बता रही हैं कि जो बचपन की स्मृति होती है ना, उसके प्रति सभी कोई आकर्षित हो जाते हैं। जब बड़े हो जाते हैं तो लोग अपने बचपन के दिनों को याद करते हैं। आप भी अपने बचपन के दिनों को याद करते होंगे।
और कभी-कभी बचपन की घटनाएं हैं इतनी मनमोहक लगती हैं, आकर्षक लगती हैं कि लगता है कि वास्तव में ऐसा हमारे बचपन में हुआ था, क्योंकि जब हम याद करते हैं तब हम बड़े हो चुके रहते हैं और उस समय की परिस्थितियां बिल्कुल अलग हो जाती हैं। तो लेखिका इसके माध्यम से बता रही हैं कि बचपन के दिन हैं सभी के लिए आकर्षक होता है, सभी को आकर्षित करता है। आइए हम आगे देखते हैं। इसमें लेखिका हैं सबसे पहले पुत्री जन्म के बारे में बता रही हैं, उनके जन्म के बारे में, अपने जन्म के बारे में कि अपने परिवार में कई पीढ़ियों के बाद महादेवी उत्पन्न हुई थी। प्रायः 200 वर्षों तक लड़की थी ही नहीं उनके परिवार में। अब इसका कारण क्या था, इसको लेकर लेखिका ने स्वयं बताया है। सुना है उसके पहले लड़कियों को पैदा होते ही परमधाम भेज देते थे। परमधाम भेज देते थे मतलब लड़कियों को मार दिया जाता था। वास्तव में ऐसा होना नहीं चाहिए, पर पहले ऐसी स्थितियां थीं। लिंग भेद लोगों के मन में लड़कियों के प्रति एक अलग दुर्भावना थी। और लेखिका बड़ी भाग्यशाली थी और उनके परिवार में जो बाबा थे वो कुल देवी दुर्गा की बहुत उन्होंने पूजा की। उनकी कामना थी, उनकी इच्छा थी कि लड़की पैदा हो। अब परिणाम वही हुआ, लड़की का जन्म हुआ, महादेवी। लड़की की बड़ी खातिर हुई और लड़की होने का जो अभिशाप उस समय की अन्य लड़कियां सहा करती थी, वो अभिशाप महादेवी को सहना नहीं पड़ा। इसके माध्यम से लेखिका ने ये बताने की कोशिश की है कि उनके परिवार में बाबा एक ऐसे व्यक्ति थे जो लड़की का होना अभिशाप नहीं मानते थे और इसीलिए महादेवी को एक अलग प्यार दुलार पूरे परिवार से मिला। लेखिका फिर अपने परिवार के भाषाई वातावरण के बारे में बताती हैं। विद्यार्थियों, ये जानिए कि हमारे परिवार के भाषा का जो वातावरण होता है वही भाषा है हमारे जीवन में उतरती है। मतलब हमारे परिवार परिवार के भाषाई वातावरण का प्रभाव हमारी भाषा पर, हमारे भाषा ज्ञान पर पड़ता है। लेखिका के बाबा वो फारसी और उर्दू के जानकार थे। पिताजी ने अंग्रेज़ी में पढ़ाई की थी। इस प्रकार से हिंदी का कोई वातावरण नहीं था। अब आखिर पर महादेवी वर्मा है, वो लेखिका बनी, हिंदी में बहुत उन्होंने नाम पाया, तो हिंदी का वातावरण आखिर बना कैसे? इसके बारे में लेखिका ने बताया है कि उनकी जो माता थी वो जबलपुर से आई और जबलपुर चूँकि वह मध्य प्रदेश का शहर है और वहाँ पर हिंदी बोली जाती है, इसलिए माता के साथ हिंदी इस परिवार में आई। और माता का स्वभाव बड़ा धार्मिक था, तो वह हिंदी में वो भजन और अन्य भा ब्रज भाषा इत्यादि में जो मीरा के भजन वगैरह वह गाती थी। तो इस प्रकार से माता के आने के कारण परिवार में हिंदी का वातावरण बना।
अब लेखिका की भाषा शिक्षा, भाई लेखिका है वह उसकी भाषा शिक्षा है, मतलब वो किस भाषा में आगे बढ़े, उसे किस कौन सी भाषा सिखाने की कोशिश की गई, इसके बारे में लेखिका बताती हैं कि बाबा की इच्छा थी कि लेखिका विदुषी बने। विद्यार्थियों ध्यान रखिएगा कि विद्वान पुल्लिंग शब्द होता है और विदुषी स्त्रीलिंग शब्द होता है। तो बाबा चाहते थे कि महादेवी है यह विदुषी बने, और उर्दू और फारसी सिखाने के लिए उन्होंने मौलवी साहब को बुलाया। लेखिका है वह उर्दू और फारसी नहीं सीखना चाहती थी। वो बिल्कुल दूसरे दिन जब मौलवी साहब आए तो वो चारपाई के नीचे छिप गई, जैसे सामान्यतः बच्चे करते हैं कि जिस जिस व्यक्ति से कुछ उनको प्रेम नहीं होता है, जिस व्यक्ति से वो भागना चाहते हैं, तो क्या छिपने की जगह ढूंढते हैं। और सामान्य रूप से चारपाई के नीचे छिपना आसान होता है बच्चों के लिए। तो लेखिका है महादेवी है बचपन में वो चारपाई के नीचे छिप गई। फिर पंडित की व्यवस्था की गई जो कि संस्कृत पढ़ाए। तो एक पंडित जी आते थे और महादेवी को संस्कृत पढ़ाया करते थे। अब हिंदी का ज्ञान कैसे हुआ? तो बचपन में माँ है वह पंचतंत्र, पंचतंत्र एक पुस्तक है, कहानी की पुस्तक है, उसमें वह पंचतंत्र पढ़ना सिखाना चालू किया माँ ने। धीरे धीरे महादेवी वर्मा है वह सीखने लगी हिंदी पढ़ना, और माँ को थोड़ा संस्कृत ज्ञान भी था, उनकी गीता में विशेष रुचि थी। और पूजा पाठ के समय जब वह गीता के श्लोक पढ़ा करती थी तो लेखिका बैठकर संस्कृत सुना करते थे। ये सब प्रसंगों से ये समझ लीजिए कि बचपन में बच्चे को जैसा भाषा का भाषाई वातावरण मिलता है, बच्चा उस भाषा में फिर आगे बढ़ता है, उस भाषा को सुनता है, फिर वो बोलता है। इस तरह से महादेवी पर भी संस्कृत, हिंदी, इन सब का प्रभाव पड़ता रहा। हाँ, परंतु वो उर्दू और फारसी वह नहीं सीख पाई। कारण था कि उनमें रुचि नहीं थी उर्दू और फारसी को सीखने की। अब स्कूली का स्कूल का वातावरण, जब स्कूल जब गई तो उन्हें मिशन स्कूल भेजा गया और वहाँ का वातावरण बिल्कुल अलग था। और प्रार्थना जो वहाँ कराई जाती थी वो प्रार्थना महादेवी को अच्छी नहीं लगी, इसलिए मन नहीं लगा और उसने मिशन स्कूल जाना बंद कर दिया। जैसे आप लोग को भी होता होगा कि आप लोग को भी जब मन नहीं लगता तो आप विद्यालय नहीं जाते हैं। छोटे बच्चे तो और ज़्यादा उनके मन में रहता है विद्यालय जाना मतलब घर से दूर होना, अपने लोगों से दूर होना।
तो महादेवी ने जब विद्यालय जाना बंद कर दिया और जब जब उसे भेजा जाता था तब वो रोती थी। तो फिर घर वालों ने देख लिया से कि ये जिस विद्यालय में जा रही है, जिस स्कूल में पढ़ने जा रही है, उस स्कूल में इसको पढ़ने की रुचि नहीं है। किसी तरह से वह चौथी कक्षा तक वह पढ़ती रही और उसके बाद फिर कक्षा पाँच से उसकी भर्ती हो गई क्रास्थवेट गर्ल्स कॉलेज में। यहाँ का वातावरण बहुत अच्छा था। यहाँ हिंदू और ईसाई लड़कियाँ अध्ययनरत रहती थीं। हिंदू बच्चों के, हिंदू लड़कियों के खाने पीने का इतना ध्यान रखा जाता था कि मेस में प्याज तक नहीं बनता था, ताकि जो शाकाहारी हैं उन्हें खाने में कोई तकलीफ़ ना हो। तो क्रास्थवेट जो गर्ल्स कॉलेज था वहाँ का वातावरण बहुत अच्छा था और उसी कॉलेज में ये महादेवी पढ़ती रही और अन्य लड़कियों के साथ, जिसमें कि हिंदू और ईसाई लड़कियाँ शामिल थीं। अब छात्रावास में रहते हुए महादेवी का सुभद्रा कुमारी से परिचय कैसे हुआ? सुभद्रा कुमारी चौहान, आपने नाम सुना होगा बच्चों, जिन्होंने झांसी की रानी कविता लिखी थी और वह आप लोगों ने पढ़ी भी होगी। तो उन्हीं सुभद्रा कुमारी से महादेवी का परिचय छात्रावास में हुआ। छात्रावास के एक कमरे में चार छात्राएं रहती थीं। एक एक कमरे में चार चार छात्राओं के रहने का प्रबंध था और जो सुभद्रा कुमारी थी वो दो वर्ष सीनियर थी महादेवी से और सुभद्रा उनकी पहली साथिन बनी। छात्रावास में और किसी लड़की से इतना गहरा परिचय, गहरी मित्रता नहीं थी जितनी कि सुभद्रा से हुई। सुभद्रा है वह कविता लिखा करती थी और महादेवी भी बचपन से कविताएं लिखने की कोशिश किया करती थी। महादेवी की माँ है वो मीरा का पद गाया करती थी और वो मीरा के पदों को सुनकर वो जो ब्रज भाषा में लिखी होती थी वह कविताएं, वह पद, तो वो सुन सुनकर ब्रज भाषा में महादेवी ने लिखना आरंभ किया। और सुभद्रा खड़ी बोली, जिस हिंदी में हम पढ़ रहे हैं, हम बात कर रहे हैं, ये खड़ी बोली कहलाती है। तो सुभद्रा है इस खड़ी बोली हिंदी में वह लिखा करती थी। अब सुभद्रा कुमारी का अनुकरण करते हुए महादेवी ने भी क्या किया, खड़ी बोली में लिखना आरंभ किया।
हमारे जो अपने मित्र होते हैं, जो हमारे निकट होते हैं, हम लोग क्या करते हैं, उनकी कुछ अच्छाइयाँ होती हैं, उसका हम अनुकरण करते हैं। बिल्कुल उसी प्रकार से भी महादेवी ने भी क्या किया, सुभद्रा कुमारी का अनुकरण करते हुए खड़ी बोली में वह कविताएँ, रचनाएँ लिखने लगी। अब सुभद्रा जी बड़ी थी और वो कविता के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में थोड़ी प्रतिष्ठित भी हो गई थी, उनका नाम था। अब लेखिका उनसे छिपा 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 कर लिखती थी। संकोच होता होगा, शायद ये डर रहता होगा कि मैं शायद शायद अच्छी कविता न लिख रही हूँ और सुभद्रा को दिखाऊंगी तो वो मेरी हंसी न उड़ाए, जो भी कारण रहा हो, तो वह छिपा छिपा कर लिखते थे। सुभद्रा को पता नहीं था, पर कहीं से सुभद्रा को यह खबर लग गई और एक दिन सुभद्रा ने प्रश्न किया, महादेवी तुम कविता लिखती हो? अब महादेवी डर के मारे उसने कहा नहीं। सुभद्रा समझ गई कि ये मुझसे छिपा रही है। और सुभद्रा ने फिर कमरे की तलाशी ली। अब उस तलाशी में फिर अनेक कविताएं मिल गई। सुभद्रा खुश हुई और उन्होंने बाकायदा खुशी के साथ एक हाथ से बिल्कुल महादेवी को पकड़कर और दूसरे हाथ में उनकी जो कविताएं वाली कागज़ थे उन्हें पकड़कर वह हॉस्टल में प्रचारित करने लगी, देखो ये कविता लिखती है, देखो ये कविता लिखती है। मतलब एक अच्छी जो मित्र की भूमिका, एक अच्छी सखी की भूमिका सुभद्रा ने निभाया। इस तरह से प्रचारित करते हुए एक प्रकार से उन्होंने महादेवी को प्रोत्साहित किया। अब जब मित्रता और गहरी तब हो जाती है जब दोनों की प्रवृत्ति, दोनों की आदतें, दोनों का स्वभाव एक जैसा हो। अब यहाँ पर इतने प्रसंग से हमने ये जान लिया कि महादेवी वर्मा में और सुभद्रा में एक अच्छी बात दोनों में एक जैसी थी, वह थी कविता लिखना, कविता की रचना करना। इसलिए उनकी मित्रता और गहरी हो गई। आपको पहले बताया जा चुका है कि सुभद्रा उम्र में बड़ी थी, दो वर्ष सीनियर थी, फिर भी उनकी मित्रता गहरी हो गई। और सुभद्रा से जब मित्रता अच्छे से स्थापित हो गई, उसके बाद फिर जब लड़कियां जब अन्य लड़कियां खेलती रहती थीं तो उस समय ये खेलने में शामिल न होकर दोनों तुक मिलाया करती थीं। तुक मिलाना मतलब आप लोग जानते होंगे विद्यार्थियों की अंतिम के शब्द होते हैं, उस वो जो ध्वनि से जिस जिस शब्दों से उसी से मिलते जुलते दूसरी पंक्ति का भी अंतिम शब्द होना चाहिए, तो उसे कहते हैं तुक मिलाना। और उस समय फिर एक पत्रिका छापा करती थी, स्त्री दर्पण, उस पत्रिका में दोनों की रचनाएं छपनी चालू हो गई। इस तरह से दोनों अब साहित्य सृजन में लग गई। कविताएं लिखना उन दोनों का एक प्रमुख रुचि हो गई थी। उनका उनकी रुचि दोनों दोनों की रुचि पत्रिकाओं में कविताएं लिखकर भेजने में होने लगी और इस प्रकार से दोनों है साहित्य क्षेत्र में आगे बढ़ने लगे।
यहाँ तक जो हमने अध्ययन किया है विद्यार्थियों, उसमें से कुछ प्रश्नों का हम अभ्यास कर लें। प्रश्न है, मैं उत्पन्न हुई तो मेरी बड़ी खातिर हुई और मुझे वह सब नहीं सहना पड़ा जो अन्य लड़कियों को सहना पड़ता है। इस कथन के आलोक में आप यह बताएँ, पता लगाएँ कि उस समय लड़कियों की क्या दशा कैसी थी और लड़कियों के जन्म के संबंध में आज कैसी परिस्थितियाँ हैं। तो उस समय लड़कियों की दशा कैसी थी, आइए देखें। उस समय अधिकतर लड़कियों की स्थिति अत्यंत दयनीय थी। सभी लड़कियों की तो नहीं, पर बहुत ज़्यादा लड़कियों की स्थिति अत्यंत दयनीय थी। पुरुषों के सामने नारी को अत्यंत हीन दृष्टि से देखा जाता था। इसका एक कारण समाज में व्याप्त दहेज प्रथा भी थी। इसी कारण बहुत सी लड़कियों को जन्म के समय या तो मार दिया जाता था या उन्हें घर की चार दीवारी के अंदर कैद करके रखा जाता था। बच्चों, क्या ये सही है? ऐसा होना चाहिए था क्या? नहीं होना चाहिए ना। लड़का लड़की में भेदभाव नहीं करना चाहिए। पर पहले समाज में लोग लड़का लड़की में भेदभाव किया करते थे। लड़कों को जितनी स्वतंत्रता थी उतनी स्वतंत्रता लड़कियों को नहीं दी जाती थी। शिक्षा पाने का अधिकार भी केवल लड़कों को ही था और उच्च वर्गों की कुछ लड़कियाँ ही शिक्षित थीं, ज़्यादातर लड़कियाँ अशिक्षित रहा करते थे। अब परिस्थितियाँ के हिसाब से देखें कि समय के साथ साथ, आज की परिस्थिति के हिसाब से कि समय के साथ साथ लड़कियों की स्थिति में पहले से अधिक सुधार आया है। इसका एकमात्र कारण अपने अधिकारों को पाने के लिए नारी की जागरूकता है। लड़कियाँ आज पढ़ लिख कर नौकरी कर रही हैं। हम कह सकते हैं कि पुरुष प्रधान समाज में नारी आज पुरुषों से पीछे नहीं है। तो पहले की परिस्थिति और आज की परिस्थिति में बहुत अंतर आ गया है। पहले नारी को इतनी स्वतंत्रता नहीं थी, आज नारी है वह आगे बढ़ रही है, पुरुष के साथ कंधे से कंधा मिलाकर वह समाज को आगे ले जा रही हैं। अगला प्रश्न देखें, लेखिका उर्दू फारसी क्यों नहीं सीख पाई? हमने देखा था कि महादेवी वो मौलवी साहब को देखते ही क्या है, चारपाई के नीचे छिप जाती थी। तो लेखिका उर्दू फारसी आखिर क्यों नहीं सीख पाई वो? इसका उत्तर इस प्रकार से होगा कि उर्दू फारसी में अरुचि होने के कारण लेखिका को यह भाषा कठिन लगी, इसी कारण से लेखिका उर्दू फारसी नहीं सीख पाई।
आप लोग को भी जिसमें रुचि नहीं होती होगी उसको सीखने में आपको भी कठिनाई होती होगी ना। बिल्कुल उसी तरह से लेखिका को भी कठिनाई होती थी उर्दू फारसी और अरुचि थी, इसलिए कठिन कठिन लगने के कारण अरुचि रही और वो मौलवी साहब से नहीं पढ़ी और इसीलिए नहीं सीख पाई वह। अगला प्रश्न देखें, लेखिका ने अपने माँ के व्यक्तित्व की किन विशेषताओं का उल्लेख किया है? व्यक्तित्व में बहुत सारी विशेषताएं थी लेखिका के माँ की, तो कौन कौन सी विशेषताएं थी? इसका उत्तर इस प्रकार से होगा। लेखिका ने माँ के व्यक्तित्व की निम्नलिखित विशेषताओं का उल्लेख किया है। पहली विशेषता, उनके परिवार में केवल उनकी माँ को ही हिन्दी आती थी, हिन्दी की जानकार थी वो। दूसरी विशेषता, वे धार्मिक स्वभाव की थीं। तीसरी विशेषता, उनकी माँ गायन और लेखन में रुचि रखती थीं, मीरा के पद गाती थीं और कविताएं वगैरह भी लिखती थीं वह। चौथी विशेषता, उनकी माँ को संस्कृत का भी ज्ञान था। और पांचवी विशेषता, गीता में उन्हें विशेष रुचि थी। तो माँ के व्यक्तित्व की जो विशेषताएं थी, उन विशेषताओं का प्रभाव महादेवी के जीवन में भी बहुत ज़्यादा पड़ा है। इसीलिए महादेवी वह धार्मिक, वो भी धार्मिक स्वभाव की थी और लेखन में भी उनकी रुचि रही। संस्कृत तो वो पढ़ाने पढ़ाती थी वह, और हिन्दी के क्षेत्र में उन्होंने एक अच्छा नाम बनाया। साहित्य के माध्यम से उन्होंने अपने रचनाओं को साहित्य जगत में प्रतिष्ठित किया। इतना अच्छा साहित्य लिखती थी। तो यहाँ पर ये अध्याय का आधा अंश हम समाप्त करते हैं और दूसरे भाग में हम इसके आगे का अंश हम पढ़ेंगे। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।